हेलो दोस्तों, Investing with Prem चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में जो है हम पांच अंडर वैल्यूड Chemical stocks के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। और ये पांचों कंपनियां जो बहुत ज़्यादा अच्छी रहने वाली है लॉन्ग टर्म के लिए, ठीक है, क्योंकि ये जो अपने इन्वेस्टर को अच्छा रिटर्न बना के दे सकती है, क्योंकि अभी के टाइम में ये अंडर वैल्यूड है इस टाइम पे, ठीक है। जैसे कि आप जानते भी है मार्केट अभी के टाइम पे क्या एकदम टॉप लेवल पे घूम रहा है, यानी कि अपने हाई पे घूम रहा है, ठीक है। तो ऐसे में क्या अगर कोई भी करेक्शन आती है, यानी मार्केट में अगर कुछ भी गिरावट आती है, तो क्या है जिनकी वैल्यूएशन जो है ज़्यादा है इस टाइम, यानी जो हाई वैल्यूएशन पे इस टाइम पे, उनमें जो गिरावट भी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है। और जो अंडर वैल्यूड कंडीशन में होते हैं स्टॉक्स, उनमें गिरावट जो है बहुत कम होती है। तो ये जो है पांचों स्टॉक है वो अंडर वैल्यूड है और पांचों के पांचों जो केमिकल सेक्टर के हैं, ठीक है। तो इनको मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूंगा, लेकिन इनका क्या मैं पूरा डीप एनालिसिस आज नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि आज क्या है कि एक ही वीडियो में जो है मुझे पांचों कंपनी को जो है डिस्कस करना है। तो उसके लिए क्या है इनके मेन मेन पॉइंट को ही मैं यहाँ पे जो है वो डिस्कस करूँगा। तो वीडियो को जो है पूरा जरूर देखिएगा, ठीक है। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। इंडिया में केमिकल एंड पेट्रोकेमिकल सेक्टर का जो मार्केट साइज है वो जो अभी के टाइम पे है 220 बिलियन डॉलर के आसपास है, ठीक है ना। और इसका जो है अनुमान लगाया जा रहा है कि ये 2030 तक जो है वो बढ़ के 300 बिलियन डॉलर तक ये पहुंच जाएगा, ठीक है। यानी कि आने वाले टाइम में भी इस सेक्टर में जो ग्रोथ के चांसेस है वो बहुत ज़्यादा हैं और इसीलिए मैं जो है इस सेक्टर की पांच कंपनीज आज आपके साथ जो है वो डिस्कस कर रहा हूँ। तो इनमें अगर आप इन्वेस्टेड रहते हैं या इसी तरीके की अच्छी कंपनी में अगर आप इन्वेस्टेड रहते हैं तो आपको लॉन्ग टर्म में जो है बहुत ही अच्छे रिटर्न जो है वो मिल सकते हैं। तो इसी के लिए जो है मैं आपके साथ जो ये कंपनी आज जो है डिस्कस कर रहा हूँ। तो आज की जो हमारी पहली कंपनी है, सबसे पहले इस कंपनी के जो है प्राइस आप देख सकते हैं। इस कंपनी का प्राइस है एट हंड्रेड फिफ्टी एट रुपीज़ का और आज के दिन इसके जो रिटर्न है वो लगभग टू पॉइंट सिक्स परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न इसने बना के दिए एक दिन में। वहीं इसका एक महीने का रिटर्न देखें तो two point five four percent के पॉजिटिव का रिटर्न है एक महीने के भी। और एक साल का रिटर्न अगर आप देखें तो लगभग सेवन पॉइंट फाइव परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न इसने बना के दिया, यानी एक साल में इसने सिर्फ और सिर्फ सात परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न बना के दिए हैं। लेकिन इसका अगर पाँच साल का रिटर्न देखें तो आप देख सकते हैं सेवन हंड्रेड सेवेंटी फाइव परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न पाँच साल में इसने बना के दिए हैं। और ऑल टाइम का रिटर्न अगर आप देखें तो two thousand eight hundred thirty four percent के पॉजिटिव का रिटर्न इस कंपनी ने बना के दिए अपने इन्वेस्टर को। और यह जो कंपनी है, यह कंपनी जो हमारे 1975 में जो इनकॉर्पोरेट हुई थी, उस टाइम पे क्या है, जापान की जो है nitta gelatin जो एक कंपनी है उसने जो है Kerala state industrial development corporation limited के साथ जो है जॉइंट वेंचर करके इस कंपनी को जो है यहाँ पे जो है खोला था और तब से ये कंपनी जो है यहाँ बिजनेस कर रही है। और यह कंपनी जो है मेनली तीन सेगमेंट में काम करती है, जिसमें ये देखिए फूड सॉल्यूशंस जो है वो जो है तैयार करते हैं, जैसे और हेल्थ सपोर्ट हो गया उससे रिलेटेड ये जो है तैयार करते हैं प्रोडक्ट, और हमारे जो बायोमेडिकल हो गए उससे रिलेटेड, जैसे कि आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, जैसे फूड सॉल्यूशंस में आ जाता है, जैसे हमारे एडिबल गेलाटिन हो गया और gelatin for gummies and candies में जो ये यूज़ करते हैं। तो इस तरीके की ये जो प्रोडक्ट है ये जो फूड सॉल्यूशन भी तैयार करते हैं। बाकी हेल्थ सपोर्ट्स में देखिए, जैसे गेलाटिन फॉर कैप्सूल्स हो गया, collagen peptide for beauty supplements हो गया, इस तरीके के जो ये प्रोडक्ट आप देख रहे हैं ये सब जो है हेल्थ सपोर्ट में इनके जो ये प्रोडक्ट हैं। और वहीं इसका अगर देखें जो बायोमेडिकल्स में है उसमें भी आप देख सकते हैं, जैसे collagen and gelatin for cell cultures हो गया, ठीक है। बाकी स्किन एंड बोन प्रोथेसिस में जो है इनका यूज़ किया जाता है। तो इस तरीके के इनके जो है ये प्रोडक्ट हैं।
और इनके जो मेन कस्टमर्स हैं वो देख सकते हैं आप कौन कौन से हैं, जो कि आप यहाँ पे भी देख सकते हैं। जैसे कि हमारे जैसे फूड मैन्युफैक्चरर हो गए, रेस्टोरेंट हो गए या होटल्स वगैरह हो गए, ये इनके जो है मेन जो इनके कस्टमर्स हैं। हेल्थ फूड मैन्युफैक्चरर्स हो गए, फार्मास्यूटिकल कंपनीज होगी, मेडिकल इंस्टीट्यूट्स हो गए और जनरल कंज्यूमर जो हो गए, ये सारे इनके जो है खास कस्टमर्स हैं। और अब इस कंपनी के जो है फंडामेंटल भी आप नोट कर सकते हैं, जिसमें आप देख सकते हैं इसका जो मार्केट कैप है मात्र 783 करोड़ का है, ठीक है ना, यानी हज़ार करोड़ की भी कंपनी नहीं है, अभी के टाइम पे बहुत छोटी है, एक माइक्रो कैप की कंपनी है। करंट प्राइस इसका एट हंड्रेड सिक्सटी थ्री रुपीज़ है। हाई इसने जो है इलेवन हंड्रेड एट्टी फोर का बनाया था, लो इसने सेवन हंड्रेड थर्टी थ्री रुपीज़ का बनाया था। स्टॉक का अगर पी देखें तो देखिए आप नाइन पॉइंट फोर सेवन है, ठीक है, स्टॉक का पी। और इसका इंडस्ट्री पी अगर आप देखें तो कितना चल रहा है, फोर्टी टू पॉइंट फोर। तो आप यहाँ पे देखिए कितना ज़्यादा सस्ता वैल्यूएशन पे यहाँ पे अवेलेबल है, कम से कम चार गुना ज़्यादा सस्ता मिल रहा है अभी के टाइम पे, ठीक है। तो ये जो इसके लिए बहुत ही अच्छा एक पॉइंट है। बुक वैल्यू इसके अगर आप देखें तो 378 की इसकी बुक वैल्यू अभी के टाइम पे। और ये कंपनी जो डिविडेंड भी प्रोवाइड कराती है, इसकी जो डिविडेंड यील्ड है zero point seven two percent की है। इसके जो आर ओ सी है वो थर्टी फाइव पॉइंट टू है, जो कि बहुत अच्छा है। आर ओ ई जो है वो ट्वेंटी सेवन, ये दोनों बहुत सही है। और फेस वैल्यू इसकी टेन है, यानी आने वाले टाइम में स्प्लिट ये दे सकती है। इस कंपनी के प्रमोटर ने कोई भी शेयर्स प्लेज नहीं रखे, जो कि बहुत अच्छा है। इसका करंट रेशियो भी काफ़ी अच्छा है, चार है। और इसका जो पैक रेशियो बाजी बहुत सस्ती है। फ्री कैश फ्लो इसके पास सेवेंटी एट करोड़ के हैं, जिसके थ्रू ये कैपेक्स वगैरह कर सकती है। इसके बाद रिजर्व जो है वो थ्री हंड्रेड थर्टी फोर करोड़ के हैं और डेप्ट मात्र जो है फोर्टीन करोड़ का है। और डेप्ट टू इक्विटी अगर आप देखें तो जीरो पॉइंट जीरो फोर है, ये हमेशा एक के नीचे होना चाहिए। कंपनी में कर्ज को लेकर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें जो प्रमोटर की होल्डिंग है देखिए सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव परसेंट इससे बनी हुई, जो कि बहुत ज़्यादा है और जो कि इस कंपनी के लिए सबसे अच्छी भी है, ठीक है। और इसमें एफ I का जो है मात्र जो है ना के बराबर स्टेक है, जो कि जीरो पॉइंट जीरो वन परसेंट का है। और डी आई की इसमें जो होल्डिंग है वो ज़ीरो पॉइंट वन टू परसेंट की है। तो ओवरऑल इसका फंडामेंटल काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब इस कंपनी के जो हम सेल्स भी देख सकते हैं, जो कि ईयर ऑन ईयर बेस पे है, तो उसमें आप देखिएगा इसकी जो सेल्स है देखिए पिछले ईयर के मुकाबले तो थोड़ी सी कम रही है। जहाँ पिछले ईयर इसको 565 करोड़ की हुई थी, वहीं इस बार को 533 करोड़ की हुई है। लेकिन इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो आप देख सकते हैं वो इसका जो है वो बढ़ा है। जहाँ पिछले साल 114 करोड़ था, वहीं इस बार 123 करोड़ हुआ, क्योंकि इस बार इसका जो ये एक्सपेंस जो है ये इसको कम हुआ है, जिससे इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ी है, ठीक है। इससे इस हिसाब से इसका जो नेट प्रॉफिट है वो भी बढ़ा है, जो कि 74 करोड़ से बढ़ के सीधा सीधा 84 करोड़ तक ये पहुंच चुका है। तो कंपनी जो है प्रॉफिटेबल है और अच्छा प्रॉफिट दर्ज किया है इस कंपनी ने। और इसकी जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ अगर आप देखेंगे तो देखिए पाँच साल की अगर आप देखें तो बारह परसेंट से जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ जो है इसकी ग्रो कर रही है। और वहीं इसकी कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ अगर आप देखेंगे तो देखिए पाँच साल की एट्टी नाइन परसेंट से ग्रो कर रही है। और स्टॉक प्राइस ये आप देखेंगे पाँच साल में जो कि फिफ्टी थ्री परसेंट से ग्रो कर रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो ओवरऑल इस कंपनी का फंडामेंटल है, बिजनेस है, फाइनेंशियल्स है, सब कुछ काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो ये कंपनी जो है इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आज की जो हमारी दूसरी कंपनी है, इस कंपनी के रिटर्न भी आप देख सकते हैं। इसमें आप देख सकते हैं देखिए आज के दिन इसने अपर सर्किट हिट किया है और इसने जो दो परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न इसने एक ही दिन में बना के दिए हुए हैं, ठीक है। और वहीं इसका एक महीने का रिटर्न अगर आप देखें तो थर्टी फोर परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न एक महीने के अंदर इसने बना के दिए। वहीं एक साल का रिटर्न देखेंगे टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न जो है इसने एक ही साल के अंदर अंदर बना के दिया, यानी कि जो है तीन गुना से ज़्यादा पैसा बना कर दे दिया इसने एक साल के अंदर अंदर। वहीं पाँच साल का रिटर्न देखेंगे जो कि 1926% के पॉजिटिव के रिटर्न पाँच साल के अंदर बना के दिए हैं। और ऑल टाइम का रिटर्न देखें तो 1447% के जो है पॉजिटिव के रिटर्न इसने बना के दिए हुए हैं। तो यहाँ जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं इस कंपनी का नाम भी आप देख सकते हैं, इस कंपनी का नाम है pocl enterprises limited और अभी के टाइम पे ये छः सौ रुपये पर ट्रेड कर रही है। और ये कंपनी जो है 1988 में जो है इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये कंपनी जो है वो कई तरीके के जो हमारे मेटल्स हो गए या केमिकल्स हो गए और उनके जो ऑक्साइड्स होते हैं उनको मैन्युफैक्चर करते हैं और उनकी जो है ट्रेड्स करते हैं। और इस कंपनी का अगर प्रोडक्ट प्रोफाइल भी देखें जिसमें आप देख सकते हैं, जैसे मेटल ऑक्साइड डिवीज़न में देखें तो जिसमें रेड लेड हो गया, लिथार्ज हो गया, लेड सब ऑक्साइड हो गया और जिंक ऑक्साइड वगैरह, ये सब जो है इनके प्रोडक्ट में है, ठीक है। बाकी इनका जैसे प्लास्टिक एडिटिव डिवीज़न में देखें, जैसे पीवीसी स्टेबलाइजर हो गया जिसका जो यूज़ जो है वो आरपीवीसी पाइप में हो गया, फिटिंग्स प्रोफाइल्स में हो गया, ठीक है। और हमारा जो केबल इंसुलेशन हो गया, पीवीसी कंपाउंड एंड फुटवियर हो गए, इन सब में इनका यूज़ किया जाता है, ठीक है। और इसके साथ साथ हमारे जिंक रिफाइनिंग डिवीज़न में अगर देखें इनका जो यूज़ है वो मेन तौर पे कहाँ, जैसे वेरेक्टर्स हो गया, थर्मल पेपर हो गए, इलेक्ट्रोप्लेटिंग होगी, dietary supplement in animal feed के लिए होता है जो उसमें होगी, सिरेमिक हो गया, फ्लोर टाइल्स हो गई, फ्राइट्स एंड ग्लेजेस हो गई, ठीक है, इन सब में इनका यूज़ किया जाता है। और इनका जैसे प्राइमरीली अगर इनका यूज़ देखें तो जैसे accelerator, active activator and enforcing agent के रूप में इनका किया जाता है रबड़ में। और हमारे लेड अलॉइंग डिवीजन में अगर आप देखें तो इसका जो यूज़ जो होता है वो मेनली जैसे साउंड बैरियर के रूप में किया जाता है, जो कि जैसे कि हमारा जो शील्ड अगेंस्ट एक्सरे हो गया, जो एक्सरे के अगेंस्ट में जो शील्ड हम तैयार करते हैं उसमें हो गया, प्लम्बिंग इंडस्ट्रीज़ में हो गया, और इसके साथ साथ जो है ये पेंट्स में भी जो है इसका यूज़ किया जाता है। और इस कंपनी का अगर रेवेन्यू ब्रेकअप देखें तो उसमें आप देख सकते हैं इनका सेल ऑफ मैन्युफैक्चरिंग गुड्स से अगर आप देखें तो कंस्टिट्यूटेड ऑफ मेटल से देखिए 54% जो इनको जनरेट हो रहा है, मेटेलिक ऑक्साइड से 34%, पीवीसी स्टेबलाइजर से इसको जो है वो 11% का जनरेट हो रहा है और अदर से जो है 1% का जनरेट हो रहा है। और ज्योग्राफिकली अगर आप देखें तो उसमें आप देख सकते हैं, देखिए इंटरनेशनली अगर आप देखें तो 40% इसको रेवेन्यू जनरेट हो रहा है और डोमेस्टिक सेल से जो है वो इसको जो है 60% का जनरेट हो रहा है। और इस कंपनी के अगर आप फंडामेंटल देखें तो आप देख सकते हैं इसका जो मार्केट कैप है मात्र 334 करोड़ है, बहुत छोटी कंपनी, माइक्रो कैप की कंपनी अभी के टाइम पे। करंट प्राइस 600 रुपीज़ चल रहा है, हाई इसने 635 का बनाया था, लो इसने 170 का बनाया था, ठीक है। और यहाँ पे आप इसका जो स्टॉक का पी देखें तो 18.8 है, ठीक है। वहीं इसका इंडस्ट्री का पी देखें तो 35.7 है इस टाइम पे, ठीक है। यानी कि अभी के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा सस्ते वैल्यूएशन पे अवेलेबल है ये। इसकी जो बुक वैल्यू है वो 122 है और इसकी जो डिविडेंड यील्ड है वो 0.34% की है, जो कि ठीक ठाक है। बाकी आरओसी अगर आप देखें तो 23.8 है, जबकि आरओई जो है 29.6 है और इसकी फेस वैल्यू अभी भी 10 है, ठीक है। और इसमें जो प्रमोटर ने कोई विशेष प्लेज नहीं रखा है, करंट रेशियो भी एक के ऊपर है, सही है, पैक रेशियो वाइज भी जो है ये सस्ती है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये।
ठीक है। और इसमें जो फ्री कैश फ्लो है वो हालांकि थोड़ा निगेटिव में है, जो कि 0.86 करोड़ का है। बाकी रिजर्व इसके पास 62 करोड़ के पड़े हुए हैं और कर्जा जो है इसके पास 105 करोड़ का है। बस इसमें थोड़ा एक यही पॉइंट है कि इस पर कर्जा जो है थोड़ा ज़्यादा है और डेप्ट इक्विटी देखिए 1.54 है, ये वैसे हमेशा एक के नीचे रहनी चाहिए। तो इसमें जो है सिर्फ यही एक थोड़ा जो है रिस्की पॉइंट है कि इस पर कर्जा जो है इस पर ज़्यादा है थोड़ा, ठीक है। बाकी प्रमोटर इसमें देखिए 41.6% अपना स्टेक बना के बैठे हैं और एफ आईज और डी आईज का इसमें कोई भी स्टेक नहीं है। तो ओवरऑल इस कंपनी का बिजनेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। इस कंपनी की अगर सेल्स देखें तो वो भी आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर बेस पे देखिए बढ़ती जा रही है। अभी के टाइम पे इसकी जो है 1120 करोड़ की जो इसकी सेल्स होने लगी, जिससे इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो देखिए उनतीस करोड़ से सीधा उनतालीस करोड़ तक ही होने लगा। और इसका जो नेट प्रॉफिट है आप देख सकते हैं तेरह करोड़ से सीधा सीधा इस कंपनी को अठारह करोड़ का नेट प्रॉफिट होने लग गया है। कंपनी प्रॉफिटेबल है। और इसकी जो ग्रोथ अगर आप देखें कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखें तो तीन साल की अगर आप देखें फिफ्टी टू परसेंट से ग्रो कर रही है। भाई कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तीन साल की वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव परसेंट से ग्रो कर रही है। और स्टॉक प्राइस ये देखें तीन साल का तो वन हंड्रेड ट्वेंटी एट परसेंट से ये भी ग्रो कर रहा है। तो देखिए हर चीज़ में बहुत शानदार है इसका ये सब। सिर्फ इस कंपनी में एक दिक्कत क्या है कि इस पर थोड़ा कर्जा बहुत ज़्यादा है बस। तो ये चीज़ को आप देख के अपने हिसाब से इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। कंपनी इसमें इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। आज की जो हमारी तीसरी कंपनी है, इस कंपनी का नाम भी आप देख सकते हैं, इस कंपनी का नाम है vinyoflex, ठीक है। और ये जो अभी नाइन्टी वन रुपीज़ पर ट्रेड करी है और एक दिन का रिटर्न देखें तो ज़ीरो पॉइंट फोर्टीन परसेंट के निगेटिव का रिटर्न इसने बना के दिए। वहीं इसका एक महीने का रिटर्न अगर आप देखें तो सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट के निगेटिव का रिटर्न है एक महीने में। वहीं इसका एक साल का रिटर्न देखें तो वो भी जो है निगेटिव में ही है, जो कि लगभग जो है थर्टीन परसेंट के आसपास है, ठीक है, निगेटिव में। वहीं पाँच साल का रिटर्न अगर आप देखें तो थ्री हंड्रेड फोर्टी फोर परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न इसने बना के दिए हैं। और ऑल टाइम का रिटर्न अगर आप देखें तो one thousand four hundred twenty six percent के पॉजिटिव का रिटर्न इस कंपनी ने बना के दिए हैं। तो रिटर्न जो है लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे बनाए हैं। और यह जो कंपनी है, यह कंपनी हमारे नाइनटीन नाइन्टी सिक्स में जो इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये कंपनी जो वो मैन्युफैक्चर करती है और सेल करती है हमारा पीवीसी शीटिंग, ठीक है, यानी कि जैसे कि हमारे जो विनाइल फिल्म्स होती है उनको, जिनसे जैसे हमारा जो है पीवीसी लेदर क्लोथ्स हो गए, ठीक है, पीवीसी शीटिंग फिल्म्स हो गई, प्रिसीजन इन्वेस्टमेंट कास्टिंग्स हो गई, ये सारे जो प्रोडक्ट ये कंपनी जो है वो बनाती है। और इस कंपनी का भी अगर मार्केट कैप देखें तो आप देख सकते हैं मात्र जो है थर्टी नाइन पॉइंट सिक्स करोड़ का मार्केट कैप है, यानी चालीस करोड़ भी पूरा नहीं है इस टाइम पे, ठीक है। बहुत छोटी कंपनी अल्ट्रा माइक्रो कैप की अभी के टाइम पे रिस्क बहुत ज़्यादा रहने वाला है इसमें, ठीक है ना। करंट प्राइस इसका नाइन्टी वन रुपीज़ चल रहा है, हाई इसने जो है वन हंड्रेड फोर्टी थ्री बनाया था, लो इसका जो सेवेंटी सिक्स का था। स्टॉक का अगर पी देखें तो इसमें देखिए आप टेन पॉइंट टू इस टाइम पे चल रहा है और इंडस्ट्री का पी देखें तो आप देख सकते हैं थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव चल रहा है। तो देखिए जितने भी मैंने आप कंपनी आपको बता रहा हूँ सबका वैल्यूएशन बहुत सस्ता है इस टाइम पे, वैल्यूएशन वाइज बहुत सस्ती है कंपनियाँ। बुक वैल्यू इसका देखिए सेवेंटी वन पॉइंट सेवन है, इसकी कोई भी डिविडेंड यील्ड अभी के टाइम पे नहीं है। इसकी जो आर ओ सी है वो देखिए सिक्सटीन पॉइंट थ्री है, आर ओ ई जो है थर्टीन है, ये दोनों ही जो है दस के ऊपर है, ठीक ठाक है, ठीक है। फेस वैल्यू अभी भी टेन है, आने वाले टाइम में स्प्लिट दे सकती है। और उस प्रमोटर ने कोई भी शेयर प्लेज नहीं रखे, बहुत सही है। और इसका जो करंट रेशियो बहुत अच्छा है, पैक रेशियो वाइज भी सस्ती है, फ्री कैश फ्लो इसके पास सिक्स करोड़ के पड़े हैं, इसके थ्रू कैपेक्स कर सकती है। रिजर्व इसके पास जो है छब्बीस करोड़ के हैं और कर्जा जो है मात्र जो है जीरो पॉइंट एट्टी वन करोड़ का, यानी कि एक करोड़ भी पूरा नहीं है, ठीक है। इसलिए इसका जो डेप्ट इक्विटी अगर आप देखें जीरो पॉइंट जीरो है। कर्ज को लेकर कंपनी में कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें जो प्रमोटर की होल्डिंग है वो 51.3 परसेंट इसमें बनी हुई है, बाकी एफ आईज और डी आईज का इसमें कोई भी स्टेक नहीं है, ठीक है। और इस कंपनी के अगर सेल्स अगर आप देखें तो वो भी देख सकते हैं। देखिए सेल्स भी इस कंपनी की काफ़ी अच्छी है, जो कि 46.29 करोड़ तक इस टाइम पे हो चुकी है। और इससे इसका ऑपरेटिंग देखिए कितना 5.41 करोड़ तक पहुंच चुका है, जो कि मार्च क्वार्टर में देखिए 5.18 करोड़ तक था, ठीक है। और इस कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो भी आप देख सकते हैं कितना 3.68 करोड़ से बढ़ के 3.86 करोड़ तक ये पहुंच चुका है। तो कंपनी प्रॉफिटेबल है और इसका जो प्रॉफिट है वो भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है। और इस कंपनी की अगर हम ग्रोथ देखें तो वो भी देख सकते हैं आप, इसमें तीन साल की कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखिएगा टेन परसेंट से ग्रो कर रही है, कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखिएगा तीन साल की थर्टी वन परसेंट से ग्रो कर रही है। और स्टॉक प्राइस सी देखिएगा थ्री ईयर का वो भी फोर्टी सेवन परसेंट से ग्रो कर रहा है। तो कंपनी का देखिए ओवरऑल काफ़ी अच्छा है। अभी के टाइम पे बहुत छोटी कंपनी है, तो देखिए चांसेस ये भी है कि बहुत बड़ी कंपनी बनेगी आने वाले टाइम में जब बनेगी, लेकिन रिस्क भी उतना ही ज़्यादा है। तो इसमें जो अपने रिस्क के अकॉर्डिंग ही जो भी कुछ करना है, इन्वेस्टमेंट करना है या जो भी करना है वो आप अपने हिसाब से कीजिएगा, ठीक है ना। आज की जो हमारी चौथी कंपनी है इसका नाम भी आप नोट कर सकते हैं। इस कंपनी का नाम है Sree Rayalaseema high strength hypo limited. और अभी के टाइम पे ये छः सौ बारह रुपये पर ट्रेड करी है। और एक दिन का रिटर्न अगर आप देखें आज के दिन 2.75% के निगेटिव के रिटर्न बना के दिए हैं। वहीं इसका एक महीने का रिटर्न अगर आप देखेंगे तो एक महीने में इसने जो है दस परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न बना के दिए हैं। वहीं एक साल में देखिए इसने निगेटिव के रिटर्न दिए, यानी एक साल में कोई रिटर्न नहीं दिए बल्कि माइनस के उन्नीस परसेंट के रिटर्न दिए हैं, ठीक है, माइनस में, ठीक है। वहीं पाँच साल का रिटर्न अगर आप इसका देखेंगे तो five hundred fifty one percent के पॉजिटिव का रिटर्न है पाँच साल में, लेकिन ऑल टाइम में देखेंगे काफ़ी अच्छे हैं जो कि two thousand one hundred fifty percent के पॉजिटिव के रिटर्न इसने बना के दिए हुए हैं। और ये जो कंपनी है श्री रायलसीमा, ये जो है दो हज़ार पाँच में जो होती है इनकॉर्पोरेट हुई थी। और ये कंपनी जो है वो प्रोड्यूस करती है कैल्शियम हाइपोक्लोराइड हो गया, हमारा जो स्टेबल ब्लीचिंग पाउडर हो गया, सल्फ्यूरिक एसिड हो गया और अदर जो केमिकल्स होते हैं वो ये कंपनी जो बनाती है। तो मेनली केमिकल टाइप के ये प्रोडक्ट जो है ये बनाती है, जिसकी लिस्ट में अभी आपको यहाँ पे स्क्रीन पे भी दिख रही होगी। तो इस तरीके के सारे प्रोडक्ट जो है ये कंपनी तैयार करती है। और इस कंपनी के अगर फंडामेंटल देखें तो इसका जो मार्केट कैप देखिए 1052 करोड़ का है। ये 1000 करोड़ का मार्केट कैप की कंपनी अभी के टाइम पे, ठीक है, स्मॉल कैप की कंपनी है। और करंट प्राइस का सिक्स हंड्रेड थर्टीन रुपीज़ है। इसने जो हाई बनाया था वो एट हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ का बनाया था और लो इसका फोर हंड्रेड थर्टी नाइन रुपीज़ का था। और स्टॉक का पी अगर आप देखें वैल्यूएशन के हिसाब से तो इलेवन पॉइंट नाइन है इस टाइम पे। और वहीं इंडस्ट्री पी अगर आप देखें तो फोर्टी टू पॉइंट फोर है। तो देखिए वैल्यूएशन के हिसाब से कितना ज़्यादा ये सस्ती अभी अवेलेबल है यहाँ पर, ठीक है। बुक वैल्यू अगर आप इसकी देखें तो फोर हंड्रेड सिक्सटी सेवन चल रही है। इसकी जो डिविडेंड यील्ड है वो zero point six four percent की है। और इसका जो आर ओ सी अगर आप देखें तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन है, आर ओ ई जो है इलेवन पॉइंट फोर परसेंट का, दोनों ही ठीक ठाक है। फेस वैल्यू अभी के टाइम पे टेन है। और इसके जो प्रमोटर है उन्होंने कोई भी शेयर प्लेज नहीं रखा है। और इसका जो करंट रेशियो वो भी बहुत अच्छा है, पेग रेशियो वाइज भी ये अभी के टाइम पे सस्ती मिली। और इस कंपनी के पास जो है फ्री कैश फ्लो भी अच्छा खासा है जो कि एक सौ चौबीस करोड़ का है। इसके थ्रू ये केपेक्स वगैरह कर सकती है। रिजर्व इसके पास काफ़ी अच्छे जो कि सेवन हंड्रेड एट्टी फाइव करोड़ के हैं। और कर्जा जो है मात्र जो है फोर पॉइंट 91 करोड़ का है, यानी कि पाँच करोड़ के आसपास, ठीक है। डेप्ट टू इक्विटी अगर आप देखें जीरो पॉइंट जीरो वन है, यानी कि कंपनी में कर्ज को लेकर कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें जो प्रमोटर का स्टेक है वो sixty one point eight percent इसमें बना हुआ है। बाकी एफ I का इसमें जो है zero point five five percent का स्टेक है और डी I का जो इसमें zero point zero four percent का स्टेक है। और इस कंपनी की अगर आप सेल्स देखें तो वो भी आप देख सकते हैं, इस कंपनी के पास जो है मार्च 2023 में देखिए सेल्स काफ़ी ज़्यादा हो चुकी थी, लेकिन इस बार इसकी सेल्स थोड़ी कम हुई है, जो कि कितनी हुई है, जो कि 866 करोड़ की अभी के टाइम पे हुई है। और इसका जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो भी थोड़ा कम हुआ है, जो कि 180 करोड़ से सीधा सीधा 111 करोड़ तक हो गया है। और इसका जो इस हिसाब से नेट प्रॉफिट है वो भी देखिए इस बार कम रहा है, जो कि एक सौ चौवन करोड़ से सीधा 80 करोड़ तक ये आ चुका है। कंपनी की अगर ग्रोथ देखें तो उसमें आप देख सकते हैं, देखिए इसके जो तीन साल का है वो काफ़ी ज़्यादा इसकी सेल्स जो है निगेटिव में रही है अभी के टाइम पे। आप देख सकते हैं माइनस के दो परसेंट से कंपाउंडेड प्रॉफिट को देखेंगे तेरह परसेंट से ग्रो करिए और इसका जो स्टॉक प्राइस सी जी आर जो है वो बाईस परसेंट से ग्रो कर रहा है। लेकिन इसका जो बिजनेस है वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। अभी के टाइम पर अगर ये अच्छा नहीं करे, लेकिन आने वाले टाइम में ये कंपनी बहुत ज़्यादा अच्छा कर सकती है, ठीक है। इस कंपनी को भी जो अपने आप वॉच लिस्ट में ऐड करके चल सकते हैं। और आज की जो हमारी पांचवी कंपनी है, इस कंपनी का नाम है फिनोटेक्स केमिकल, ठीक है। और 375 पे अभी के टाइम पे ट्रेड करिए और आज के दिन के जो रिटर्न है वो 1.6 परसेंट के नेगेटिव के रिटर्न इसने बना के दिए हैं। एक महीने का रिटर्न देखें तो 2.87 परसेंट के निगेटिव के रिटर्न एक महीने में भी, एक साल में इसने जो मात्र जो है 25 परसेंट के पॉजिटिव के रिटर्न बना कर दिए हैं एक साल में, ठीक है। वहीं पाँच साल का रिटर्न अगर आप देखें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जो कि जो है 1277 परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न इसने बना के दिए हैं। वहीं इसका जो ऑल टाइम का रिटर्न देखें वो जो है 1490 परसेंट के पॉजिटिव का रिटर्न इसने बना के दिए हैं। तो रिटर्न इसने जो है लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छे बनाए हैं। और ये जो कंपनी है, ये कंपनी जो हमारा 1979 में जो है इनकॉर्पोरेट हुई थी और ये कंपनी का जो मेन बिजनेस है जिसमें ये मैन्युफैक्चर करती है हमारे ऑक्सिलरीज एंड speciality chemicals हो गए, जो कि हमारे यूज़ किए जाते हैं जैसे टेक्सटाइल्स में, कंस्ट्रक्शंस में, वाटर ट्रीटमेंट में, फर्टिलाइजर्स में, लेदर में एंड जो पेंट इंडस्ट्रीज होती है वो इनका यूज़ करती है। और इस कंपनी का अगर फंडामेंटल देखें तो आप देख सकते हैं इसका जो मार्केट कैप है वो 4165 करोड़ का है, यानी कि एक स्मॉल कैप की कंपनी है। और इसका जो करंट प्राइस चल रहा है थ्री हंड्रेड सेवेंटी सिक्स रुपीज़ है। इसने जो हाई बनाया था फोर हंड्रेड फिफ्टी नाइन रुपीज़ का, लो इसका जो है टू हंड्रेड सेवेंटी फोर रुपीज़ का था। स्टॉक का अगर पी देखें तो वो जो अभी के टाइम पे चल रहा है थर्टी फोर पॉइंट एट इस टाइम पे चल रहा है। और अगर इसका इंडस्ट्री पी देखें तो वो जो इस टाइम पे फोर्टी टू पॉइंट फोर चल रहा है। तो आप देख सकते हैं अभी भी ये इसके हिसाब से बहुत सस्ते वैल्यूएशन पे अवेलेबल है, ठीक है ना। और इसका जो बुक वैल्यू है वो आप देख सकते हैं जो कि फोर्टी पॉइंट फोर है। और इसकी जो माइनर से डिविडेंड यील्ड भी है जो कि zero point thirty one percent की है। आर ओ सी अगर आप देखें तो थर्टी एट पॉइंट सेवन परसेंट है, बहुत अच्छा है, जबकि आर ओ जो वो थर्टी पॉइंट वन परसेंट है। ये दोनों ही बहुत अच्छे लेवल बने हैं। फेस वैल्यू अभी के टाइम पे दो है, एक बार और ये स्प्लिट दे सकती है। और इसमें जो इनके प्रमोटर ने कोई भी शेयर्स प्लेज नहीं रखे, बहुत अच्छा करंट रेशियो जो है बहुत सही है और पैक रेशियो बाज भी ये सस्ती अवेलेबल इस टाइम पे। उसके पास फ्री कैश फ्लो अगर देखें तो फोर्टी नाइन करोड़ के इस पास पड़े हैं, इसके थ्रू केपेक्स कर सकती है। रिजर्व इसके पास जो है फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव करोड़ के हैं और डेप्ट जो है मात्र फाइव करोड़ के आसपास है, ठीक है। और डेप्ट टू इक्विटी देखें जीरो पॉइंट जीरो वन है, यानी ना के बराबर कर्ज है इस कंपनी में, कर्ज को लेकर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और इसमें जो प्रमोटर है उनका जो स्टेक है वो सिक्सटी टू पॉइंट नाइन परसेंट इसमें बना हुआ है। एफ I का इसमें जो है थ्री पॉइंट फोर्टीन परसेंट का स्टेक है और डी के पास जो है three point five nine percent का इसमें स्टेक बना हुआ है। और इस कंपनी की अगर आप सेल्स देखें ईयर ऑन ईयर बेस पर तो देखिए वो कंटिन्यूसली देखिए ग्रो करती जा रही है और अभी के टाइम पे 569 करोड़ की इसके सेल्स होने लगी है। और इसके अगर ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें वो भी 113 करोड़ से बढ़ के 148 करोड़ तक ये पहुंच चुका है, जिससे कंपनी को जो प्रॉफिट है वो 90 करोड़ से सीधा सीधा 121 करोड़ तक ये होने लग गया अभी के टाइम पे, यानी कंपनी जो प्रॉफिटेबल। और इसकी जो ग्रोथ अगर आप नोट करें तो उसमें आप देख सकते हैं इसकी जो कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ देखें तीन साल की अगर आप देखें थर्टी एट परसेंट से ग्रो करिए, कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ देखेंगे तो तीन साल की फोर्टी वन परसेंट से ग्रो करिए और इस स्टॉक प्राइस सी देखें तो तीन साल में जो है फिफ्टी फोर परसेंट से ये ग्रो करता जा रहा है। तो इस कंपनी के देखिए हर एक चीज़ बहुत ही बेहतरीन है, इसमें कोई शक नहीं है, कंपनी का बिजनेस बहुत शानदार है, ठीक है। तो ऐसी कंपनियां आने वाले टाइम में आपको जो एक multibagger रिटर्न बना के दे सकती हैं। तो यहाँ जो पांचों कंपनियां मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज से की है, किसी भी तरीके का कोई बाय सेल करने का रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। इनमें किसी भी तरीके का कोई भी अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं अपना खुद का रिसर्च एक बार जरूर करना, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेने के बाद ही कुछ इन्वेस्टमेंट कीजिएगा, ठीक है। मैं कोई सेबी द्वारा रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर नहीं हूँ। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता दूँ, आज क्या है मैंने इन कंपनियों को थोड़ा जो है मेन मेन बातें बस खाली इनकी जो है वो देखी हैं, उनको बताया खाली, ठीक है। इनको डीपली एनालिसिस नहीं किया उतना ज़्यादा कि कितने इनकी ब्रांचेस हैं, कहाँ कहाँ क्या है। तो अगर आप चाहते हैं कि इनका मैं अलग से जो है डीप एनालिसिस करके मैं बताऊँ तो उसके लिए आप कमेंट में ज़रूर लिखिएगा जिस कंपनी के बारे में बताना है, ठीक है ना। तो उसको भी मैं नेक्स्ट वीडियोज़ में ज़रूर बताऊँगा, ठीक है। और अगर ये आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो, इसी तरीके के और भी वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ के साथ लाइक भी जरूर कीजिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।